पाकिस्तान में अगले साल आम चुनाव हो सकते हैं बड़ी ख़बर सामने आ रही है दावा ये किया जा रहा है कि पाकिस्तान की फौज और प्रशासन के दवाम में पाकिस्तान चुनावायोग ने अधिसुचिना जारेकर नर्वाचनक शेत्र के लिए पारिसीमन के लिए चा चुनाव करवाने के आदेश दे दियें तो बड़ी ख़बर आपको बता दें पाकिस्तान में अगले साल चुनाव हो सकते हैं जानकारी विल पा रही है कि पौज और पुश्यासन के दवाब में पाकिस्तान चुनावायोग ने अधिसुचिना भी जारी कर दी ओपीतिवार तो ये अब कहीं ना कहीं साफ हो रहा है कि अगले साल तक चुनाव हो जाएंगे पाकिस्तान में आम चुनावायोग बिल्कुल मोनिका मैं बता दूँ कि इस अधिसुचिना का एक और साफ पर मतलम जलता है कि पाकिस्तानी पोश्ट आवेदी इमरान खान की लोगत्रेता का तारा कुकि जिस तरह अलाग साथिस्तान में बने हुएं इमरान खान की लोगत्रेता लगत्तार परकरार है और जो पिछले जिनों उस चुनाव हुए थे उसमें भी इमरान खान की पार्टी को सच्छे ज़्यादा वोत मिले थे ऐसे में अक्टूगर में होने वाले चुना जाए जाए इसके लिए बाकाईडा एक चुनाव आयोपी अजिस्टूशना जादी करा दी गई है जिसमें दिसम्बर 2023 तक परिश्मन का काम प्रूबा होगा यारी कुल मिलगत्तानी बोश्ट ने चिरादे में सामयाब हो गई है इमरान खान की लोगता को देखते हुए च फैले धूएं की वज़े से लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी और वहां के येलो नाई शहर से आई तस्वीरों में धूआ ही धूआ नजर आया ऐसा लगा मानों वहां कोई स्मोक ट्रैक्टरी हो हर तरफ उटे धूएं के गुबार से पूरा आसमान ढग गया रह उसरी तरफ जंगलों में फैलती आग की उंची उंची लपतें सब कुछ सुआ करने पर आमादा देखी ऐसे में वहां के गवरनर की तरफ से 20,000 लोगों को वहां से घर छोडने का आदेश जारी कर दिया गया स्पेन के तेनरीफ दूइब के जंगलों में लगी आग भी बेकाबू हो गई बताया गया कि तेज हवाओं की वजए से आग इतनी तेजी से फैलने लगी कि उस पर काबू पाना दमकल कर्मियों के लिए मुश्किल थाबित होने लगा और ऐसे में दमकल कर्मियों ने हलिकॉप्टर का साहर अलिया और आस्मान से जंगलों में पानी की बोचार की वहाँ के तेनरीफ दूइब से जो तस्वीरे सामने आई उनमें हर तरफ धुएं के बादल छाय नजर आए आग की लपतें और धुआं कई किलोमीटर दूर सही नजर आने लगा इसे देखते हुए आसपास के अलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया बताया गया कि आग में करीब साड़े चार हजार एकर जंगल जलकर राक हो गया जिसे बुझाने के लिए चौदा एरक्राफ्ट और धाई सो सेना के जवान तैनात कर दिये गए जो दिन रात आग पर काबू पाने में जुटे रहे वहाँ से जो तस्वीरे आई उनमें रात के अंधेरे में भी दमकल कर्मी आग बुझाते नजर आए